Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए आलू की बहुत ही आसान, बहुत ही स्वादिष्ट और बहुत ही चटपटी सी ये aalu ki katli, जिसे बनाना तो आसान है ही, ये खाने में भी बहुत स्वादिष्ट होता है। तो इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया हाफ किलो आलू, इसे अच्छे से धोकर छील लिया है। अब इसे क्या करना है, गोल गोल स्लाइस में हमें कट कर लेना है। ना ही ज़्यादा मोटा कट करना है और ना ही ज़्यादा पतला, बिल्कुल एक समान हमें बिल्कुल अच्छे से इसके गोल गोल स्लाइस कट करके तैयार कर लेना है। तो सारे आलूओं को हमें ऐसे ही कट करके तैयार कर लेना है। तो लीजिए सारे आलूओं को हमने अच्छे से कट करके इसे अच्छे से साफ पानी से धोकर तैयार कर लिया है। अब इसे अच्छे से छान कर रख देते हैं। अब लेते हैं एक कढ़ाई, इसमें डालते हैं दो बड़े चम्मच सरसों का तेल। तेल के गर्म होते ही हमने यहाँ पे डाला थोड़ी सी हींग, दो सूखी मिर्ची को हमने यहाँ पे छोटे टुकड़ों में कट कर लिया है और साथ ही हमने एक छोटी पाँचफोरन लिया है, इसे भी ले लेते हैं और इसे एक सेकंड के लिए अच्छे से भून लेते हैं। यहाँ पर अगर आपके पास पाँचफोरन ना हो तो यहाँ पे सौंफ, जीरा या किसी भी चीज़ का छौंका लगा सकते हैं। साथ ही हमने सारे आलूओं को इसमें डाल दिया है। इसे हाई फ्लेम पे इसे अच्छे से एक दो मिनट के लिए अच्छे से भून लेना है। आलूओं को हमने एक दो मिनट के लिए भूनना है तब तक कि इसमें थोड़ा हल्का कलर ना आ जाए। तो लगातार चलाते हुए हमने आलूओं को अच्छे से भून लिया। देखिए इसमें हल्का कलर आ गया है, बस इससे ज़्यादा इसे नहीं भूनना है। अब हमें क्या करना है, फ्लेम को यहाँ पे लो कर देना है और लो करने के बाद इसमें डालते हैं थोड़ा सा हल्का सूखा मसाला। तो सूखे मसाला में हमने यहाँ डाला सबसे पहले नमक स्वाद अनुसार, साथ ही हमने यहाँ पे डाला थोड़ी सी हल्दी पाउडर, थोड़ी सी लाल मिर्च पाउडर, एक छोटी चम्मच हमने डाला जीरा पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर और साथ ही हमने आधी चम्मच डाला है आमचूर का पाउडर और आधी चम्मच हमने यहाँ पे चिली फ्लेक भी डाला है। सबको डालकर अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और फ्लेम को लो ही रहने देते हैं। तो हमने इसे अच्छे से मिक्स कर दिया है। अब इसमें डालते हैं प्याज। प्याज हमने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का प्याज लिया है और इसे गोल स्लाइस में इसे कट कर लिया और इसे सारे को अच्छे से हाथों से अलग करते हुए प्याज को इसमें डाल देते हैं। अगर आप प्याज खाते हैं तो इसे ज़रूर डालें, अगर ना खाते हैं तो आप यहाँ पे स्किप भी कर सकते हैं प्याज को। प्याज को डाल के हमने अच्छे से मिक्स कर लिया। अब इसे ढक देते हैं। ढक कर पाँच से दस मिनट के लिए लो फ्लेम पे इसे पकने देते हैं। तो लीजिए दस मिनट हो गए हैं, हमने प्याज के साथ आलूओं को अच्छी तरह से भून लिया है और यह प्याज भी हमारा काफ़ी अच्छी तरह से गल गया है। तो अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा पानी लेना है और अपने हाथों से हल्का छींटा देते हुए इसमें पानी डालना है। ज़्यादा पानी बिल्कुल नहीं डालना है। दो तीन चम्मच हमने यहाँ पे पानी डाला और इसे अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं और मिक्स करने के बाद हमें यहाँ पे इसे ढक देना है। ढक कर लो फ्लेम पे इसे दो तीन मिनट के लिए और पकने देते हैं। तो लीजिए दो तीन मिनट के लिए हमने इसे और पका लिया। ये काफ़ी अच्छी तरह से पक गई है और काफ़ी नरम मुलायम सॉफ्ट हो गई है। यह बहुत अच्छी तरह से पक गई है। देखिए मैं दबा कर दिखाती हूँ तो कितनी आसानी से कट जा रही है। तो हमारी aalu ki katli बनकर तैयार हो गई है। पर इसमें थोड़ी से डालते हैं हरी मिर्ची, जिसे मैंने बीच से चीरा लगा दिया, थोड़े से काला नमक और एक छोटी चम्मच हमने डाला चाट मसाला।
और हरा धनिया कटी हुई। इन सबको डालकर हमें एक दो मिनट के लिए अच्छे से मिक्स कर देते हैं और लीजिए तैयार हो गई है हमारी बहुत लाजवाब, बहुत ही स्वादिष्ट हमारी aalu ki katli. ये खाने में इतनी स्वादिष्ट लगती है कि पूछिए ना। आप इसे गर्मा गर्म रोटी, पराठा, आप जिसके साथ इसे खाना चाहते हैं उसके साथ खाएं, सबके साथ बहुत ही स्वादिष्ट लगती है। आप इसे बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हैं, आप इसे लंच बॉक्स में भी दे सकते हैं या सफ़र में भी ले जा सकती है। काफ़ी सूखी और बहुत ही चटपटी सी, बहुत ही मज़ेदार सब्ज़ी है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारी ये रेसिपी पसंद आई होगी तो प्लीज़ इसे लाइक करना और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। तो फिर से मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।